Hello everyone. Today we are starting with chapter 5th operations on natural number standard 7th. तो क्या होता है रैशनल नंबर उसके बारे में हम लोग एक बार एक बेसिक्स जानकारी ले लेते हैं। Any number in the form of numerator and denominator और in the form of a by b hence it is called rational number. कितना इजी है। न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर के फॉर्म में जो भी नंबर रहेगा वो क्या हो जाएगा, रैशनल नंबर हो जाएगा। Two by three is rational number, five by eight is rational number, minus nine by thirteen is rational number. ठीक है, तो कोई भी नंबर ऐसे फॉर्म में आपको ऐसे दिखे, इसको टिक लगा देने का रैशनल नंबर पर। ठीक है, माइनस फॉर्म में दिखे, प्लस फॉर्म में दिखे, इसका मैटर नहीं है, उसको रैशनल नंबर पर टिक लगा देने का। ठीक है, तो प्रैक्टिस सेट 22 पे बढ़ते हैं। Practice set 22, carry out the addition, the most favourite for each and every student, है कि नहीं? एडिशन एकदम इजीली हो जाता है सर, फटाफट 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 कर देते हैं हम लोग। देखो सर, अभी भी हम लोग सबसे पहले करके दिखाएँगे। चलिए, तो हमारे पास यहाँ पर क्या है, five by thirty six plus six by forty two, ये दो चीज़ का हमें एडिशन करके दिखाना है। क्विकली सब बच्चे करके दिखा सकते हैं, ठीक है, नो इशू। हम लोग दो मल्-, दो चीज़ देख लेंगे हम लोग, यहाँ पर हम लोग दो मेथड से करेंगे। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं पहले, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई मेथड और LCM method, one on the same. ठीक है, तो यहाँ पर आप क्रॉस मल्टीप्लाई मेथड करोगे तो आपको एक बेनिफिट रहेगा कि क्वेश्चन जो होता है ये फटाफट फटाफट क्विकली हो जाता है। स्ट्रेट मल्टीप्लाई कर देंगे हम लोग, forty two multiply by twenty, forty two multiply by five plus thirty six multiply by six divide by thirty six into forty two. ठीक है, तो क्रॉस मल्टीप्लाई मेथड और एलसीएम मेथड आप दोनों मेथड कर सकते हो, जो भी आपको प्रेफरेबल लगेगा। ठीक है, मैं आपको कुछ क्वेश्चंस में सिखा दूँगा, अगर आपको चाहिए तो मैं एलसीएम मेथड सिखाऊँगा, नहीं तो मैं क्रॉस मल्टीप्लाई पे ही टिका रहूँगा। ठीक है, it's one and the easy, सब बच्चों के लिए ईजी हो जाता है, सीधा क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया और प्लस कर लिया। Forty two multiply by five, five two ज़ा टेन, वन गया यहाँ पर, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, जो हमारा फाइव फोर ज़ा क्या हो जाएगा ट्वेंटी, तो यहाँ पर आ जाएगा two one zero plus thirty six, six six ज़ा थर्टी सिक्स, थ्री ऊपर गया, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, टू वन। ये कैसे किया सर आपने? बहुत इजी मेथड है, कुछ ज़्यादा इतना हेक्टिक नहीं है। जो नॉर्मल आप मल्टीप्लिकेशन करते हो वही है, इतना मल्टीप्लिकेशन तो आप खुद से भी कर सकते हो। ठीक है, मैंने बस आप लोग के लिए इसके लिए मैंने फटाफट किया ताकि वीडियो जो होती है वो लेंथ ना बढ़ जाए वीडियो की। ठीक है, आप लोगों के लिए मैं एक और मल्टीप्लिकेशन जो है thirty six into forty two करके दिखा देता हूँ। Thirty six into forty two, six two ज़ा ट्वेल्व, वन, थ्री टू ज़ा सिक्स, वन सेवन, जीरो, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, टू, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू फोर्टीन, कितना आया? Seven four eleven, one five, one five one two. बड़ा है लेकिन क्या करें, करना तो पड़ेगा ना। अब two ten plus two one six, तो हमारे यहाँ पर कितना आ जाएगा, यहाँ पर आप सीरियल सीधा देखो, two plus two four, one plus one two and six, divide by one five one two.
तो यहाँ पर सिंपल हमें दिख रहा है कि 426 जो है किसी ना किसी टेबल में जो है जाएगा ही जाएगा, डेफिनेटली टू के टेबल में जाएगा और ये भी जाएगा। चेक करना है दोनों किसी एक ही टेबल में जा रहे हैं क्या? यस सर जा रहे हैं। किसमें जा रहे हैं? टू के टेबल में जा रहे हैं। यस सर चलिए फटाफट फटाफट टू के टेबल में हम लोग इनको रिड्यूस कर लेते हैं। टू के टेबल में जब मैं फोर ट्वेंटी सिक्स को रिड्यूस करूँगा तो टू टू ज़ा फोर, ठीक है, टू आ गया यानी वन, टू ज़ा ज़ीरो एंड यहाँ पर सिक्स आ गया यानी थ्री। यस और नो? यस और नो। ये क्या हो जाएगा मेरा टू, ये क्या हो जाएगा मेरा वन और ये क्या हो जाएगा मेरा थ्री। तो आंसर कितना आया? Two one three divide by one five one two कितना हो जाएगा? यहाँ पर मैं डायरेक्टली देखो फिफ्टीन है तो टू सेवन ज़ा फोर्टीन हो जाएगा, सीधा वन गया तो फाइव, और यहाँ पर जो मेरा एक और नंबर इसके आगे बढ़ जाएगा, क्या हो जाएगा फिफ्टीन का सेवन फोर्टीन, फाइव का टेन, वन ट्वेल्व सिक्स। या आप खुद से डिवाइड कर सकते हो, अभी मैंने एक बार डिवाइड करके दिखा दिया तो आप इसके आगे खुद से डिवाइड फटाफट फटाफट क्विकली जो है कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर क्या आ गया थ्री, लास्ट में क्या है थ्री, तो हम लोग एक बार ट्राई करते हैं थ्री के टेबल में जा रहा है क्या? यस सर थ्री के टेबल में जाएगा। Two one three, three seven सा ट्वेंटी वन, ज़ीरो और ये वन हो जाएगा तो ये क्या आ जाएगा वन, थ्री का वन, ठीक है। तो क्या आ गया सेवेंटी वन और नीचे क्या है सेवन फाइव सिक्स, तो आप सेवन फाइव सिक्स को भी थ्री के टेबल में डेफिनेटली डिवाइड कर सकते हो। थ्री टू सा six, one five fifteen, three five सा फिफ्टीन और सिक्स का हो जाएगा टू, यानी टू फाइव टू, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख लो ये सेवेंटी वन आ गया है, ठीक है, ये हमारा आंसर हो गया। क्यों? क्योंकि सेवेंटी वन क्या है हमारा प्राइम नंबर, और प्राइम नंबर किसी भी नंबर से डिवाइड नहीं होता है। आपको खुद को याद होगा प्राइम नंबर एक ऐसा नंबर होता है जो किसी भी नंबर से डिवाइड नहीं होता है। अभी कितना बड़ा करना पड़ा हमें? यस और नो, कितना बड़ा करना पड़ा? बहुत ज़्यादा बड़ा करना पड़ा। हमारे पास एक और ट्रिक है, क्या है सर वो ट्रिक? जल्दी से हम लोग को बताइए सर, हमें बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। तो हम लोग एक और मेथड से क्या कर सकते हैं, जो हम देख सकते हैं कि क्या ये दो नंबर जो है और ये दो नंबर है किसी एक ही टेबल में जा रहा है क्या? चेक करो, ये तो फाइव दे तो जाएगा नहीं, ये जा रहा है क्या? हाँ चेक करो, सिक्स वन जा सिक्स सेवन जा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग ट्रिक देख लेते हैं इसकी क्या है कि जो सिक्स है, सिक्स वाला, ये वाला जो नंबर है, ये किसी भी, ये दो नंबर किसी एक टेबल में जा रहे हैं क्या? ये दो नंबर, ये दो नंबर तो नहीं जा रहे डेफिनेटली, फाइव, फाइव के टेबल में ये नहीं आ रहा है, बट ये सिक्स के टेबल में आता है, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू। तो हम लोग इसको रिड्यूस कर लेते हैं। इसको क्या कर लेते हैं हम लोग, सिक्स वन ज़ा सिक्स और ये क्या हो जाएगा यहाँ पर जो है सेवन सिक्स ज़ा, ठीक है। तो ये सिक्स सिक्स के got cancel, one by seven बचेगा यहाँ पर, क्लियरली सिंपल दिख रहा है। तो five by thirty six, one by seven. अब आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, फटाफट आंसर हो जाएगा। सेवन फाइव ज़ा thirty five plus thirty six one ज़ा thirty six divide by thirty six into seven करना है। तो इजीली आप कर सकते हो thirty six into seven, seven five thirty five, seven six forty two, two four, seven three ज़ा twenty one, four two five two. तो टू फाइव टू नीचे आ गया। अब इन दोनों को आप प्लस कर दो, thirty five plus thirty six कितना हो जाएगा seventy one divide by two fifty two, answer आया कि नहीं?
अब इतना बड़ा ताम झाम करना है तो भी आप कर सकते हो, ये ऐसे शॉर्ट में करना है ये भी कर सकते हो, दोनों मेथड आपके लिए एप्लीकेबल है, ठीक है। तो मैंने आपको एक जो है प्योर मेथड जो है क्रॉस मल्टीप्लाई मेथड दिखा दिया है और एक मैंने ट्रिक मेथड दिखा दिया, तो आप दोनों में से जो मेथड चूज करो वो वन इन द गुड है, ठीक है। तो हम लोग क्वेश्चन नंबर टू की तरफ बढ़ते हैं। Question number two, question number two क्या है हमारा, one two by three plus two four by five. इसको हम लोग एक सिंपल मेथड से करते हैं, आप लोग को अगर पता होगा तो। यहाँ से हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ से प्लस, यहाँ से हम लोग मल्टीप्लाई, यहाँ से प्लस, ठीक है। ओके, स्टार्ट करते हैं। चलिए, थ्री वन ज़ा थ्री इंटू वन plus two divide by three plus five two ज़ा five into two plus four divide by five, ठीक है। इसके आगे बढ़ते हैं, थ्री वन ज़ा थ्री plus two five by three आ गया, प्लस फाइव टू ज़ा ten plus four fourteen by five आ गया। यस और नो? नहीं समझा सर, एक और बार बताइए। थ्री वन ज़ा थ्री प्लस टू फाइव, तो फाइव बाय थ्री आ गया। फाइव फाइव टू ज़ा टेन, टेन plus four fourteen, fourteen by five आ गया, ठीक है। चेक करो किसी एक टेबल में जा रहे हैं, नहीं, छोड़ दो। अब हम लोग डायरेक्ट क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फोर्टीन थ्री ज़ा forty two divide by five three ज़ा फिफ्टीन। बेसिक्स आपको आनी चाहिए, इसके आगे आप प्लस कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ पर मैं इसको फाइव दे दूंगा, forty two plus twenty five करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, sixty seven divide by fifteen is your answer. Easy, easy और नॉट, ठीक है। तो ऐसे ही आप लोग को सम्स फटाफट फटाफट क्विकली करने हैं, बहुत ही ईजी है। इसके आगे का आप वीडियो पॉज करके खुद से एक बार ट्राई कर सकते हो। The third sum, okay, that is eleven by seventeen plus thirteen by nineteen. थोड़ा सा बड़ा सम आ गया है, मज़ा आएगा करने में लेकिन, ठीक है। सॉल्व करते हैं फटफट फटफट। यहाँ पर आप क्लियरली देख लो, यहाँ ये दो जा रहा है, ये दो जा रहा है, नहीं जा रहा है, अब आगे हम लोग को बढ़ना ही पड़ेगा, कोई चांस ही नहीं है, ठीक है। तो नाइनटीन इंटू इलेवन करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, हो जाएगा टू जीरो नाइन, ठीक है। नाइनटीन इलेवन से वन नाइन्टी, टेन सा करोगे तो वन नाइन्टी प्लस उसमें नाइनटीन प्लस कर दो तो आपका आंसर हो जाएगा टू जीरो नाइन। अब सेवनटीन थर्टीन सा, सेवनटीन थर्टीन सा आपको करना पड़ेगा, सेवनटीन इंटू थर्टीन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, टू थ्री वन ज़ा three two five zero one seven ज़ा सेवन, वन वन ज़ा one, one seven five twelve one two, two twenty one आ गया, plus two twenty one divide by nineteen into seventeen, ये सेवनटीन इंटू नाइनटीन भी आप कर सकते हो, ठीक है। सेवनटीन नाइनटीन करने का बेस्ट तरीका बता रहा हूँ, सेवनटीन इंटू ट्वेंटी करोगे तो आपको थ्री फोर्टी आएगा, थ्री फोर्टी में से सेवनटीन माइनस करो तो आपका आंसर आ जाएगा।
ये स्मार्ट वर्क होता है, ठीक है। 323 आपका आंसर आ रहा है। इन दोनों को प्लस कर दो, इन दोनों को प्लस कर दो। जब मैं इन दोनों को प्लस करूँगा तो ये कितना है, 200, 200, 400, तो यही हो गया पहले तो। फिर ये 9 है और 21 है, तो क्लियरली मुझे क्या दिख रहा है यहाँ पर 30 हो जाएगा, divide by 3 2 3। Okay, अब चेक करो किसी टेबल में ही जा रहे हैं क्या, किसी टेबल में सेम एक ही टेबल में जाना चाहिए, ठीक है। पीछे क्या है, 0, पीछे क्या है, 0। और आपको एक चीज़ ध्यान में बता दूँ, जब भी किसी भी नंबर के पीछे 0 आए तो वो किस किस टेबल में जा सकता है, या तो 2 के टेबल में जा सकता है, या तो 4 के टेबल में जा सकता है, 3 के भी टेबल में जा सकता है, ठीक है। तो थ्री टू के टेबल में जाएगा, यस जाएगा। ये क्या 2 के टेबल में जाएगा, नहीं, क्यों, क्योंकि पीछे 3 है। ये स्मार्ट वर्क है, ठीक है। जो जो बच्चे मेरे पहले भी क्लास बैठ चुके हैं, पहले भी क्लास अच्छे से देख चुके हैं, तो उनको मैं इजीली सिखाता हूँ। सी, अगर हम पीछे 3 को देख लें तो 3 किसके टेबल में जा सकता है, 3, 3 खुद के टेबल में जा सकता है, 3 में, यस और नो, यस और नो। तो ऐसे ही हमको चेक करना है, ऐसे कुछ कुछ चीज़ें चेक करनी है। 2 के टेबल में नहीं जाएगा, 3 के टेबल में जा रहा है, बट ये जाएगा क्या 3 के टेबल में, नहीं। तो ऐसे हम लोग को चेक करना है कि आंसर आने वाला है कि नहीं, नहीं आने वाला है तो हम लोग यहीं छोड़ देंगे, ये हमारा आंसर हो जाएगा। यस और नो। ये फास्ट मेथड है, फास्ट तरीका है, फास्ट एडेप्टेबिलिटी है, ठीक है। तो 3 क्वेश्चन यहाँ पर हो गया। फोर्थ क्वेश्चन हम लोग फटाफट फटाफट क्विकली कर लेते हैं। फोर्थ क्वेश्चन जो हमारा क्या है, two three by eleven plus one three by seventy seven, ठीक है। सोल्यूशन देख लेते हैं इसका फटाफट क्विकली, एकदम इजी मेथड से। सेम वैसी मल्टीप्लाई प्लस हो जाएगा, eleven to ज़ार twenty two plus three divide by eleven plus seventy seven one ज़ा seventy seven plus three, seventy seven one ज़ा seventy seven plus three divide by seventy seven, ठीक है। अब हम लोग इसको देख लेते हैं एक बार quickly. Twenty two plus three कितना हो जाएगा आपका, twenty five divide by eleven plus seventy seven plus three eighty divide by seventy seven, ठीक है। हो गया, हाँ सर हो गया, सम हो गया। अच्छा, अभी हम लोग एक चीज़ और चेक कर लेते हैं। यहाँ पर जो है मैंने आप लोग को एक ट्रिक बताई थी एलसीएम, ठीक है। ट्रिक के अलावा भी एक एलसीएम मेथड था, तो हम लोग यहाँ पर एलसीएम मेथड लगा सकते हैं। देखो ये क्या है 77 और ये क्या है 11। देखो मैं रॉकेट साइंस नहीं बात कर रहा हूँ, एकदम इजी मेथड से बात कर रहा हूँ। 77 और 11 है, 11 इंटू सेवन सेवेंटी सेवन होता है, होता है कि नहीं, होता है कि नहीं, ठीक है, समझ में आया बच्चे लोग। तो हम लोग यहाँ पर एलसीएम मेथड लगा सकते हैं। एलसीएम मेथड क्या बोलता है, दोनों डिनोमिनेटर को हम लोग को सेम करना है, ठीक है। एलसीएम मेथड क्या बोलता है, डिनोमिनेटर should be same, तो हम लोग को डिनोमिनेटर को सेम बनाना है तो उसके लिए एलसीएम मेथड इंपॉर्टेंट है। तो हम लोग 25 को 7 से मल्टीप्लाई कर देंगे और 11 को भी 7 से मल्टीप्लाई कर देंगे, नीचे ऊपर दोनों जगह, ठीक है, ताकि वो सिमिलर ले। Plus 80 divide by 77, yes और नो। तो हम लोग 25 को जब 7 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आप खुद से कर लेना, आपको आंसर आएगा 175, 175 और 11 सेवन सा 77 आ जाएगा, प्लस 80 और 77। जब भी डिनोमिनेटर सेम हो, जब भी डिनोमिनेटर जो है सेम होता है तो हम लोग डायरेक्ट प्लस कर देते हैं। जब भी डिनोमिनेटर सेम होगा तो हम लोग प्लस कर देंगे। तो डायरेक्ट यहाँ पर क्या क्वेश्चन बनता है, 175 प्लस 80 डिवाइड बाय 77, ठीक है, डिवाइड बाय 77। 175 प्लस 80 को आप प्लस करोगे तो आपका आंसर आएगा 255 divide by 77 is your answer. 255 divide by 77। Check करना है हमें क्या फर्दर डिवाइड होगा। देखो ऊपर क्या है 5 और नीचे क्या है 7, पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि 5 जो होता है वो 5 के टेबल में ही जाएगा और 7 जो है हमारा दो टेबल में जाएगा, 11 और 7 में, that is not possible, ठीक है। तो ये दोनों अलग-अलग टेबल में जाएँगे तो हम लोग इस सम को आगे नहीं डिक्रीज कर सकते, दोनों सिमिलर ही टेबल में जाने चाहिए। Okay, that's most important for this. So हम लोग आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पे, that is subtraction. Subtraction आ गया है आप लोग का। वो क्वेश्चन आपका जो भी हो आप देख लेना, ठीक है। शॉर्ट फॉर्म में लिखना बहुत ईजी होता है, फटाफट फटाफट क्विकली करते हैं हम लोग इस चीज़ों को। Seven by eleven minus three by seven, you people knows each and everything. आप ये खुद से भी कर सकते हो, इतना क्या है इसमें, अभी तो बताया ना, फटाफट फटाफट क्विकली हो सकता है। सी यहाँ पर हम देख रहे हैं 11 है, यहाँ पर 7 है, क्या ये दोनों को हम लोग सिमिलर कर सकते हैं? क्या हम दोनों को ये सिमिलर कर सकते हैं? कोई एक ट्रिक होगी, ध्यान दो ध्यान दो ध्यान दो। हाँ है ना सर, याद आया, यस। सेवन इलेवन को हम लोग 7 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ऊपर भी 7 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, यहाँ पर हम लोग 11 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, यहाँ पर हम लोग 11 से मल्टीप्लाई कर देते हैं। बेस सिमिलर करने की ट्रिक है, बेस को जो हमारा डिनोमिनेटर है उसको हम लोग सिमिलर कर रहे हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, इलेवन थ्री सा सेवन सेवन सा वही होने वाला है। देखो सेवन सेवन सा आगे सेवन सेवन सा, इलेवन थ्री सा आगे इलेवन थ्री सा, इलेवन सेवन सा इलेवन सेवन सा सेवन इलेवन सा, सेवन सेवन सा forty nine seventy seven minus thirty three divide by seventy seven. Base जब सिमिलर होता है तो हम लोग मल्टीप्लिकेशन, अ, जो हमारा सब्सट्रैक्शन है और एडिशन है हम लोग दोनों परफॉर्म कर सकते हैं।
बहुत सारे बच्चों को समझ में नहीं आएगा। क्या किया सर ने? कुछ नहीं किया, वही मेथड है, वही मेथड है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो। सेवन सेवन से फोर्टी नाइन, इलेवन थ्री से थर्टी थ्री, इलेवन सेवन से सेवेंटी सेवन। आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, खत्म करो। आप यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, ईजी मेथड है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं फोर्टी, यहाँ पर याद रखना माइनस का साइन है तो माइनस कर लेना बेटा, ये सबसे बड़ा तकलीफ वाला काम है। Forty nine minus thirty three will be sixteen divide by seventy seven, that is your answer. कैसे आंसर हो गया सर, कैसे पता चल गया, जादू है क्या?